दोस्तों अगर आप अपनी बॉडी से फैट को खतम करना चाहते हैं अपने पेट वाले एरिये में अगर आपकी बहुत ज़्यादा चर्बी है उसको बिल्कुल जड़ से खतम करना चाहते हैं तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी exercise बताओंगा जिनको आप अपने घर पर ही perform कर सकते हैं उसके साथ में मैं आपको कुछ उनकी techniques बताओंगा और साथ में आपको ये भी बताओंगा कि अगर आप फैट को जल्दी कम करना चाहते हैं तो आपको क्या क्या चीज़ें करनी चाहिए तो ज़्यादा समय नहीं वेच करते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे exercises की कि ऐसी कौन सी exercises है जिनको घर पे करके आप अपने fat को कम कर सकते हैं सबसे पहले जो exercise है जो सबसे important exercise है वो है running अब आप लोग सोचे हों कि हम लोग running घर में कैसे कर सकते हैं तो उसका भी एक बहुत अच्छा तरीका है जिसको बोलते है spot running अब देखे spot running हम कुछ इस तरीके से घर पे ही कर सकते हैं इस exercise को इस running को करके आप अपने fat को घर पे कम कर सकते हो अगर आपके पास में time नहीं रहता है आप busy रहते हो या फिर आप घर से बाहर जाके exercise या running नहीं करना चाते हो तो इस exercise को आप अपने घर पे ही कर सकते हो कुछ इस तरीके से और यहाँ पर मैं एक बात बतातू इस exercise का ऐसा कोई नियम नहीं है कि आपको सुबे ही करना है आप चाहो तो शाम को करो और बलकि शाम को अगर आप करते हो तो आपकी body से ज़्यादा fat कम होता है तो spot training आप लोग कर सकते हैं उसके बाद जो दूसरी exercise है वो है jumping jack अब jumping jack को हम कुछ इस तरीके से perform कर सकते हैं ये भी एक exercise है को बिल्कुल खतम करने के लिए आपको बर्पी कुछ इस तरीके से perform करना होता है उसके बाद जो अगली exercise है वो escaping rope मतलब आप लोग रसी को उच सकते हो ये भी exercise आप लोग घर पे ही कर सकते हो जितनी exercise मैंने बताई आपको ये समझना है कि आपको सारी exercise को 10-10 मिनट करना है मैंने आपको चार exercise बताईए आपको सभी को 10-10 मिनट करना है 10 मिनट से मेरा मतलब है कि आपने एक बार किया फिर अगर आप सोड़ा सा ठक गए तो 30 सेकंड, 40 सेकंड का आप रेस्ट लोगे फिर से करोगे, ऐसे ही करते करते आपको 10 मिनट तक एक exercise को करना है उसके बाद अगले 10 मिनट दूसरी exercise को करना है मतलब 4 exercise मतलब आपको पूरे 40 मिनट देने है अपनी कार्डियो की exercise पे उसी के साथ में आप लोग एक हफते में कम से कम 2 दिन resistance training किया करो अगर आप resistance training अपने घर पे करना चाहते हो तो इसके उपर भी मेरे वीडियो बनाया है आई बटन में मिल जाएगा उस वीडियो को भी एक बार आप लोग जरूर देख लेना आप हम लोग बात करते हैं आगे किया में और क्या क्या चीज़े ध्यान दखनी चाहिए देखो आपको sugar यानि चीनी को बिलकुल खतम कर देना है मतलब आपको चीनी बिलकुल नहीं लेनी है होता क्या है जब हम चीनी लेते हैं तो हमारी body में insulin level बढ़ जाता है और एक बात को ध्यान दखो अकर आपकी body में insulin level बढ़ा रहेगा तो आप अपने पेट की चरवी अपने शडीर की चरवी कभी भी कम नहीं कर पाओगे आप लोग शुगर फ्री का यूज़ करो लिकिन जो नॉर्मर वारी चीनी होते हैं उसको कभी भी मत लेना नहीं तो आपका fat नहीं कम हो पाएगा उसके बाद जो अगली tip है वो है meditation आप लोगों को कम से कम एक दिन में 10 मिनट तो meditation करना ही करना है यहर 10 मिनट कोई बहुत जादा नहीं सिर्फ 10 मिनट आपको सुबे meditation करना है थोड़ी देर बैठना है जिससे आपका जो cortisol level है वो body में कम होता है देखो cortisol एक hormone होता है जो अगर हमारी body में बढ़ता है तो उस hormone के बढ़ने से हमारे stress बढ़ता है और stress के बढ़ने से हमारी body में insulin का level बढ़ता है और insulin बढ़ने से हमारा मोटा पा बढ़ता है तो अगर आपको insulin कम करना है अपनी body में fat को कम करना है तो आपको कम से कम 10 minute meditation रोज करना चाहिए तभी आपकी body से fat कम हो पाएगा और जो जो मैंने आपको exercises बताई जो मैंने आपको cardio बताया है starting में उस cardio का आप लोग एक बात ध्यान रखना कि आपको हफते में कम से कम 3 दिन करना है आपको बहुत जादा करने की जरूरत नहीं अगर आप अभी beginner हो तो आप लोग सिर्फ 3 दिन करो हफते में और 2 दिन आप resistance training यानि exercise करो जिसका मैंने वीडियो बनाया है आई बटन मिल जाएगा तो उसको भी देख लेना जो जो टिप्स मैंने आपको दिया आप इनको जरूर अपनाना और मैं आपको guarantee देता हूं कि बहुत ही कम समय में आपकी body से fat खता होने लगेगा और आप एकदम toned body आपको मिल जाएगी दोस्तों ये था वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों में शेयर करीगा और चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लीजेगा